कडी चावल बनाते हैं इसे में कितने संदर पडी बनाई है पहले हम सारी प्यारिया कर लेकिते जो भी यह Viele नी चाहे लेकिने हमने चाहे सबकुछ पाईख लंक लिए उरकी पर लया रिखे आरखेल आक लिशयल्टे बकिन दाल है उसम। भी लिए भुड़। जीरा, मिर्ची, अद्रब, फाली मिर्च, लॉंच और इलाइची डाल ली है थोड़ा से नम्मा फिर थोड़ी से हल्दी तो थोड़ी से अल्दी डालेंगे फिर इसे बंग करके हम पीस लेंगे देखिए ये पीस के रेडी हो चुकी है फिर एक तरफ जो हमारा बेशन का गोल होता है अब हम उसे तयार करेंगे आधा लित्र माथा है माथा में पचास ग्राम कर्वी में देशन मिला दी इसे हम अच्छी तरह से मिलाएंगे एक भी लंच नह रहां पूरी तरह अच्छी तरिके से जोड़ा सब्सक्राइब नमक डाल देंगे स्वादनी सार और हल्वी टाल देंगे स्वादनी सार फिर मिलाएंगे मिलाना है कि एक भी लंज ना रहा है आधे लिटर माथे में आधा कट्वरी बेशन 50 ग्राम और उसमें आधा लिटर पाली अपकड़ाई गर्म कर लें यह त्बाल देrop छंगले के लिए तेल पहले बडिटर बढाव करेंगे टील, कंवेँ इपड़ाब नमक एपआब में बड़ी डालेंगे प्रयल के सेल सुनहर ने तक और कोल्लें ब्राउण और चुम्ट और सेक कोण ज़ा ही बड़ी कचीनग है इसके लिए इसे हम धिले धिले फ्राइब करेंगे आग दो कि इसे सुन्दर तरिके से फ्राइब रहे हैं पूरा अच्छी तरिके से सुनहरा गोल्डे होने तर तर इसे स्राइब करना है। दिखी ते अमें इसे चलाल लेते हैं अब इसे हम निकाल लेंगे यह अच्छी अच्छी रह जाए तो इसे खोलने पर चिप-चिप करती है तो चिप-चिप ना करें इसलिए अच्छी तक इसे भूनेगे कि इतनी लाल हो जाएगे जितनी लाल हो जाएगे इतनी कुर्टूए लगेगी यह अमने बरी निकाल ली है और अफ ए जो हमारा तेल साफ लेट अफ इसे हम कल्चीक मदग से निकाल लेते हैं और फृस्में उन्सामाण डाल लेते हैं जो लेसुल, लाल मिट्च और हींग, प प्राई करने के मतलब किसे मने भूनना है उसके बाद उसमें घीरा और मेथी डालेंगे ध्यान रहे है मेथी जो है वो ज्यादा भूनना ने चाहिए तो कडिम इसका स्वाद तीता लगता है निन्सलाक अने दालेघ्ए अने खूज्ज़गी ईसका स्वाद उार आने लगी है इस ऐसे बीटर तयार किया है आधर लिटर माथा में में बचास ग्राम बीशान और आधा लिटर पानी डाल के जो हमने घोल त्यार किया है अब उसे डालेंगे हैं ख़ड़ा से और चला लेते हैं दो तीन मिनट में अच्छ तरीके से बुन जाएगे उसके बार ये देखिए हमने ये बैटर त्यार गिया था उसे डाल लेते हैं अब इसमें गरम मसाला आधी छोटी चमित गरम मसाला डालके इसे चलाएंगे अब इसमें बरी तयार करते रखी थे ना इसे चलाना है कम से कम 10 मिन तक इसे पकाईए इदम मधम आज पर आठ जाती नहीं जब 10 मिनट हो जाए तो फिर ये बरी डाल देंगे बरी डालके फिर हमें 10 मिनट और पकाई चलाते चलाते पकाना है तले पर लगे नहीं और यह देखिए फिर आखरी में धरियां से गार्मिस कर देंगे